दोस्तों, यदि आपके या फिर आपके फैमिली मेंबर में किसी के भी voter id card में कोई प्रॉब्लम है correction करने के लिए, जैसे नाम correction करना है या फिर कोई मिस्टेक है तो आपको कैसे उसको online घर बैठे ठीक करवाना है, आज की वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. तो चलिए दोस्तों, चलते हैं डायरेक्टली फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको step by step complete process बताते हैं कि कैसे आपको घर बैठे voter id card पर correction करना है। दोस्तों, voter id card पर correction कराना बहुत ही आसान है और बहुत ही ईजी है। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन पर गूगल प्ले स्टोर से वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और जैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, इसका हालांकि मैं लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। जैसे आप डाउनलोड करके ओपन करेंगे वोटर हेल्पलाइन ऐप को, तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो नीचे आप देखेंगे I agree का एक जो है ऑप्शन है, तो आपको इस बॉक्स को टिक करना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पर इसको नेक्स्ट करना होगा। नेक्स्ट करते ही एक नया पेज खुलकर आएगा। यहाँ पर स्किप लॉगिन आपको करना है। जैसे आप स्किप लॉगिन करेंगे, यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर वोटर रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। पहला वाला जो ऑप्शन है, क्लिक करते ही आपके सामने एक और फॉर्म खुल के आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देखिएगा correction of entries form 8, तो आपको simple correction of entries form 8 पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना यहाँ पर फुल name एंटर करना है और उसके बाद प्रोसीड पे आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर एक और पेज खुलकर आएगा, तो let's start पे आपको क्लिक करना है। नीचे से जैसे आप क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है और सेंड ओटीपी पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको फिल करना है और यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर एक और पेज खुलकर आ चुका है, यहाँ पर भी आपको वही करना है, let's start. और जैसे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर दो ऑप्शंस आ गए हैं खुलकर और यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आपको अपना voter id card नंबर पता है। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर आप correction करवा रहे हो तो आपको अपना voter id card नंबर पता होगा। अगर नहीं पता है तो इस पर मैं पूरी डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, कैसे आप पता लगा सकते हैं कि आपके नाम से कितने voter id card बने हैं और अगर आपके एक से ज़्यादा voter id card बना है और उनके नंबर अलग-अलग हैं तो उनको डिलीट करवाना भी बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ गवर्नमेंट की तरफ से आपके ऊपर एक्शन लिया जा सकता है, क्योंकि एक पर्सन के नाम से दो अलग-अलग नंबर की आईडी होना गैरकानूनी है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखना, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक और चीज़ आपको उस वीडियो में सीखने को मिलेगी कि अगर आपको अपना voter id card नंबर नहीं पता तो आ-, आसानी से आप घर बैठे पता कर सकते हैं कि आपका voter id card नंबर क्या है। तो चलिए फिलहाल हमें, हमें पता है तो यस पे हम क्लिक करते हैं। अगर आपको नहीं पता होगा तो यहाँ से भी आप इजीली सर्च कर सकते हैं। नो करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और जो भी डिटेल आप यहाँ पर फिलअप करेंगे, अपना name, फादर का नाम, एज, जेंडर, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और यहाँ पर असेंबली यानी कि ब्लॉक का नाम, प्रोसीड करेंगे, यहाँ पर आपका डिटेल्स आ जाएगा। फिलहाल हमें अपना voter id card नंबर पता है तो हम यस करके इसको नेक्स्ट क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही यहाँ पर अब हमें अपना ईपिक नंबर डालना होगा, यानी कि voter id card नंबर हमें यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद फैच डिटेल पे हमें क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि एक और पेज खुलकर आ चुका है। अब यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स आ चुका है, आपका नाम क्या है, फादर का नाम क्या है, आपका address क्या है। तो उसके बाद आप चेक करके इसको नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। अब आप यहाँ पर क्या correction करवा रहे हो तो आपको सबसे पहले उनको टिक करना होगा। जैसे मान के चलो अगर आपका नाम का correction कराना है आपको तो यहाँ पर टिक करना है और जो जो भी जो भी correction आपको करना है आप उनको टिक करते जाएंगे इस तरीके से। और दोस्तों याद रखिएगा कि आप जो भी correction यहाँ पर करवाना चाहोगे उसका डॉक्यूमेंट देना बहुत ज़रूरी है। मान के चलो कि आपको फ़ोटोग्राफ्स यहाँ पर अपना चेंज करना है, नया फ़ोटो ऐड करना है, तो यहाँ पर फोटोग्राफ पे हमने टिक कर लिया है। अगर आपको address चेंज करना है तो आपको address प्रूफ के तौर पे अपना बैंक का पासबुक भी दे सकते हैं और जो भी डॉक्यूमेंट आपसे मांगा जाता है आपको उन डॉक्यूमेंट को देना होगा। और यहाँ पर देखिएगा इसके अलावा आप जो भी और correction करवाना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हमने दो ही correction कराने हैं तो हम यहाँ पर नीचे से नेक्स्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने डिटेल्स आएगा तो आप अपना हाउस नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे और जैसे आप अपना हाउस नंबर लिखेंगे या फिर अपने फादर का नाम भी टाइप कर सकते हैं और यहाँ पर नीचे hindi में ऑटोमेटिकली आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एरिया का नाम डालना होगा। उसके बाद लोकेलिटी है जो भी है आपकी है, चाहे तो आप वो डाल सकते हैं, अपने टाउन का, विलेज का नाम डाल सकते हैं, गांव का। और उसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस कौन सा है आप एंटर कर सकते हैं। उसके बाद आपका यहाँ पर पिन कोड नंबर क्या है एरिया का वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पर देखिएगा हमने दो चीज़ सेलेक्ट करी थी तो हमें सबसे पहले यहाँ पर फोटो को अपलोड करना होगा, जो भी आप नया फोटोग्राफ्स अपलोड कर रहे हैं। अब यहाँ पर चाहे तो आप कैमरा का एक्सेस ले सकते हैं, यानी कि कैमरा से डायरेक्ट फोटो खींच सकते हैं या फिर आप गैलरी से फोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर जो है गैलरी से सेलेक्ट कर लेते हैं और हमने गैलरी पर एक फ़ोटो रखा हुआ है, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम इसको ओके करेंगे और यहाँ पर उसके बाद हमें address प्रूफ के तौर पे हमें जो जो डॉक्यूमेंट लगेगा तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेते हैं। और दोस्तों याद रखिएगा कि आपका जो डॉक्यूमेंट है उसका साइज़ दो एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और यहाँ पर जे पी ई जी और जे पी जी फॉर्मेट में ही यहाँ पर आपको address को अपलोड करना है, यानी कि आपको फ़ोटो खींचकर ही यहाँ पर अपलोड करना है, पी डी एफ फाइल यहाँ पर अपलोड नहीं हो पाएगा। और उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। अब आपको यहाँ पर अपना फुल name टाइप करना है और आपको यहाँ पर अपना प्लेस का नाम डालना है, यानी कि अपने गांव का भी आप नाम डाल सकते हैं प्लेस की जगह। और उसके बाद आपको सबमिट करना होगा। सबमिट करते ही आप एक बार रीचेक जरूर कर लें, रिव्यू कर लेंगे कि आपने जो डिटेल यहाँ पर फिलअप करी है वो सही है नहीं है। और उसके बाद आपको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा और जिसको आप आसानी से ट्रैक भी कर सकते हैं। ट्रैक करने के लिए दोस्तों आपको सिंपल दोबारा से होम पेज पे आना है और जैसे आप आएंगे सबसे ऊपर आपको थ्री लाइन दिख रही है, आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे online वोटर सर्विसेज पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी आपको रेफरेंस आईडी मिला था आपको यहाँ पर उसको एंटर करना है और ट्रैक स्टेटस पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपका स्टेटस बता दिया जाएगा कि क्या process चल रहा है और उसके बाद आप आसानी से यहाँ पर ट्रैक भी कर सकते हैं। और दो से तीन महीने का टाइम लगता है इस process को कंप्लीट होने में। और उसके बाद जो correction वाला voter id card है, जो आपका करेक्ट वाला आईडी है, तो वो आपके address पर बाय कुरियर के थ्रू, बाय पोस्ट के थ्रू आ जाता है। I hope दोस्तों आप समझ पाए होंगे कि कैसे आपको घर बैठे आसानी से voter id card पर correction करना है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप comment कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली मुझे Facebook, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि आपको हमारी तरफ से लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट मिले सबसे पहले।